हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbse बोर्ड से तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है ही, और अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको मिल जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक एकदम क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage CBSE board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board और आपका प्यारा प्यारा एमपी बोर्ड। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। और अगर आप हमारे ई बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो थोड़ा जल्दी से आ जाइए, देख लेते क्या करना है। Sir class ninth mathematics triangle chapter number seven में आज हम बात करने वाले हैं angle angle side criteria for congruence of triangle. इससे पहले हम लोगों ने क्या देखा, एंगल साइड एंगल क्राइटेरिया को देखा था। आज एंगल एंगल साइड क्राइटेरिया को देखेंगे। तो एंगल एंगल साइड क्राइटेरिया में आपको कोरालरी क्या बोल रहा है वो समझो। देखो भाई, यहां पे अगर हम लोग बात करें तो आपके पास अगर दो एंगल्स और एक साइड एक ट्रायंगल के बराबर हैं करस्पॉन्डिंग टू द एंगल्स और side of the another triangle, तो triangles आपके क्या हो जाते हैं, कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं। सर एक एग्जांपल से आप हमें बताओ कि ये हमें कहना क्या चाह रहा है, है ना, ये हमसे कहना क्या चाह रहा है वो आप हमें बता दो एक बार। तो आ जाओ, मैंने एक ट्रायंगल लिया और इसी का बिल्कुल सगा भाई और जुड़वा भाई आप बोल सकते हो, सगा और जुड़वा, क्योंकि देखो जुड़वा होता है तो थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फर्क होता है, और सगा और जुड़वा अगर मैं बोल रहा हूं तो बिल्कुल बीस बीस ही है ये लोग, ये बिल्कुल बीस बीस ही है भाई। तो आपके पास है ए बी और सी, और ये रहा ट्रायंगल पी क्यू और आर। अब आप ट्रायंगल पी क्यू आर को या ए बी सी को पी क्यू आर के कॉन्ग्रुएंट कब बताओगे? मतलब ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट करना है आपको। और मैं आपको इस बार कुछ चीजें दे रहा हूं, क्या क्या चीजें दे रहा हूं वो समझो। मैं आपको चीज दे रहा हूं, मैं आपको बोल रहा हूं भाई ये वाला एंगल ये वाले एंगल के बराबर है, और ये वाला एंगल ये वाले एंगल के बराबर है, और ये वाली साइड ये वाली साइड के बराबर है। मतलब मैंने आपको क्या क्या दिया, मैंने आपको गिवन क्या क्या दिया, मैंने आपको गिवन दिया भैया एंगल ए जो है वो एंगल पी के बराबर है। मैंने आपको बोला कि जो एंगल बी है वो एंगल क्यू के बराबर है। मैंने आपको बोला कि जो आपकी साइड बीसी है वो क्यू आर के बराबर है। तो आपने मुझे बोला कि जो ट्रायंगल एबीसी है, कि जो ट्रायंगल एबीसी है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा to the triangle P Q R के।
लेकिन रीजन क्या दोगे? रीजन दोगे sir angle angle side criteria. Angle ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल, ये वाला एंगल ये वाले एंगल के इक्वल, ये वाली साइड ये वाली साइड के इक्वल। तो by angle angle side congruency criteria ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गए आपके, सिमिलर हो गए। अब इसी के ऊपर कुछ क्वेश्चंस को देख ले, पक्का? चलो आ जाओ, अब इसी के ऊपर हम लोग कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं। अब कुछ क्वेश्चंस आपके कैसे होने वाले, बहुत ही बढ़िया होने वाले, टेंशन रखो, टेंशन बिल्कुल नहीं होना। आ जाओ, दो एंगल होने चाहिए और फिर उसके बाद साइड होनी चाहिए, है ना। तो यहां पर अगर मैं आपको बोलूं कि ये वाला जो एंगल है ये 35 डिग्री है, ये वाला जो एंगल है ये 48 डिग्री है, और यहां पर ये वाली जो साइड है ये 3 सेंटीमीटर है, ये वाली पूरी साइड। तो ये रहा आपके पास अगर ए बी और सी, और ये रहा अगर आपके पास पी क्यू और आर, <clears throat> जिसमें कि ये रहा आपके पास 35 डिग्री, ये रहा आपके पास 48 डिग्री, और यही आपके पास फिर से 3 सेंटीमीटर की साइड। तो आप क्या बोलोगे कि सर मैं आपको बोल रहा हूं कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं या नहीं, मैं पूछ रहा हूं आपसे क्या ये दोनों triangles मेरे कॉन्ग्रुएंट हैं या फिर नहीं है। तो आपने बोला सर बिल्कुल है, जो एंगल ए है और जो एंगल पी है दोनों के बराबर है। एंगल ए जो है वो एंगल पी के बराबर है। मैंने बोला कैसे? बोले सर दोनों 35 डिग्री के हैं। मैंने बोला बहुत बढ़िया। एंगल बी जो है वो एंगल क्यू के बराबर है, एंगल बी जो है वो एंगल क्यू के बराबर है। मैंने बोला कैसे? बोले सर दोनों 48 डिग्री के हैं। अच्छा, और जो बीसी है वो क्यूआर के बराबर है, जो बीसी है वो क्यूआर के बराबर है। मैंने बोला कैसे? बोले सर दोनों 3-3 सेंटीमीटर के हैं, दोनों 3-3 सेंटीमीटर के, है ना। ये बात तो पक्की है भैया, ये बात तो बिल्कुल पक्की है। तो आपने क्या बोला? आपने बोला कि triangle A B C, triangle A B C बिल्कुल कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल पी क्यू आर के, बिल्कुल कॉन्ग्रुएंट हो गया ये तो। लेकिन आपने बोला कि सर ये साइड एंगल साइड से नहीं होगा, साइड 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 से नहीं होगा, एंगल साइड एंगल से नहीं होगा, बल्कि ये होगा एंगल एंगल साइड से। एंगल एंगल साइड मतलब कि ये वाला एंगल ये वाला एंगल के बराबर, ये वाला एंगल ये वाला एंगल के बराबर, ये वाली साइड ये वाली साइड के बराबर। तो angle angle side angle angle side similarity, similarity नहीं कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए by angle angle side congruency criteria से। कॉन्ग्रुएंसी और सिमिलर में मैं अभी ऐसे मतलब जब कॉन्ग्रुएंसी हो रहा है ना तो सिमिलर बोल रहा हूं, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले ही मैंने क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर 6 triangles वहां पर भी कंप्लीट किया, तो वो वहां पर सिमिलर है, तो बिल्कुल साइन भी थोड़ा ऐसा ही है, बस इज इक्वल्स टू हटा दोगे ना तो सिमिलर का साइन बन गया, और अगर इज इक्वल्स टू के ऊपर आप साइन लगा दोगे ना सिमिलर का तो कॉन्ग्रुएंट बन गया। तो ये चीज है, तो इसलिए बोल रहा हूं कि बढ़िया तरीके से मस्त तरीके से पढ़ो, क्योंकि यही चीजें काम आने वाली है क्लास टेंथ में भी, है ना। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आपके पास फिर से क्या है, दो triangles है।
आ जाओ, एक ट्रायंगल ये है और दूसरा एक ट्रायंगल ये है। <clears throat> और दूसरा एक ट्रायंगल क्या है भैया, ये है। आ जाओ, तो आपके पास अगर एक ट्रायंगल है एबीसी और एक ट्रायंगल अगर मैं बोल रहा हूं पीक्यूआर, लेकिन इस बार थोड़ा सा मैं क्या कर रहा हूं, थोड़ा सा अलग अलग चीजें कर रहा हूं। लेट से ये 60 डिग्री है, ठीक है, ये 60 डिग्री है और आपके पास ये है 40 डिग्री, तो ये 80 डिग्री है। चलो ये 80 डिग्री है, ये 40 डिग्री है और ये मैं दे ही नहीं रहा हूं। तो अब आप क्या बोलोगे, अब आप बोलोगे कि सर कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा यार, ऐसे थोड़ी ना काम चलेगा, है ना, कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा, ऐसे काम नहीं चल पाएगा। तो मैंने बोला चलो ठीक है, ये 2 सेंटीमीटर दे रहा हूं और ये 3 सेंटीमीटर दे रहा हूं, ये 4 सेंटीमीटर दे रहा हूं और ये ज्यादा से ज्यादा 2 सेंटीमीटर दे रहा हूं। अब आप बताओ कि कैसे क्या करना है क्या नहीं करना, वो आप बात, आप बता दो। तो आप सोचने लगे कि यार आप क्या कर सकते हैं। तो मैंने बोला भैया देखो, यहां पर आपको मैं बता रहा हूं कि मेरे को क्या चाहिए, मेरे को कैसे ना कैसे करके ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट चाहिए, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट चाहिए है कैसे भी करके। तो अब आप लग गए पूरा पूरा लग गए दम और जोश से। तो आपने बोला कि देखो भाई यहां पर जो एंगल ये वाला है 60 और यहां पर एंगल 60 तो कहीं है नहीं, तो यहां पर जब आपने निकाला तो आपके पास आया 80 और 40 120 और ये आ गया आपके पास कितना 60 डिग्री। चलो माना माना कि आपके पास हो गया 60 डिग्री हो गया। तो अब आपके पास क्या आया, एंगल एंगल आ रहा है, फिर साइड आ रही है, फिर साइड आ रही है, फिर एंगल आ रहा है, फिर एंगल आ रहा है। तो side angle, angle side angle तो लगाना नहीं है हमें, एंगल साइड एंगल नहीं लगाना है इधर, हमें लगाना है एंगल एंगल साइड, क्योंकि हम यही पढ़ रहे हैं अभी, अभी हम यही पढ़ रहे हैं। तो मुझे एंगल एंगल साइड से ये दोनों ट्रायंगल क्या चाहिए, कॉन्ग्रुएंट चाहिए हैं। अब कैसे दोगे? तो सर अभी तो उलझन हो रही है यार, आप ही बता दो किशोर सर। तो मैंने बोला चलो आ जाओ, आपके पास एक एंगल आना चाहिए, आ रहा है एक एंगल, फिर एक और एंगल आना चाहिए और फिर साइड आनी चाहिए, एंगल एंगल साइड, है ना। तो यहां पर सब कुछ अवेलेबल है, आप अगर देखोगे तो, आप अगर देखोगे ना तो सब कुछ अवेलेबल है। कैसे, एंगल सी जो है वो एंगल आर के बराबर है, एंगल सी जो है वो एंगल आर के बराबर है। रीजन क्या दोगे कि सर 40 डिग्री के इक्वल एंगल्स, ठीक है, ठीक है। उसके बाद सी से आप कहां पर गए, ए पर गए, एंगल ए और एंगल क्यू आपस में बराबर है, इसका एंगल ए और इसका एंगल क्यू आपस में बराबर है। रीजन क्या दोगे, इक्वल एंगल। क्या दोगे भैया रीजन, इक्वल एंगल। अच्छा अब आप लोग कैसे गए वो समझना। और आपके पास ये वाली जो ए बी है ये वाले पी क्यू के बराबर है, जो आपके पास साइड ए बी है वो पी क्यू के बराबर है। रीजन क्या, इक्वल साइड।
क्या भैया? इक्वल साइड। अच्छा अब समझना आपका लिखने का तरीका क्या होगा। आप अगर ऐसे शुरू कर रहे हो ए सी बी, है ना, तो आप ए सी बी से मत शुरू करो, आप ऐसे शुरू करो कि आप सी से शुरू करो, सी के बाद आप आए ए पर और ए के बाद आपकी साइड आई, एंगल साइड एंगल के हिसाब से पहले 40 आया फिर 80 आया फिर साइड आई, पहले 40 आया फिर 80 आया फिर साइड आई। तो ट्रायंगल में सी के बाद आया आपके पास ए, ए के बाद आया बी, तो C A B is congruent to triangle. समझना बहुत ज्यादा ध्यान से, सी के बाद ए, ए के बाद बी, है ना, ये पूरा सी के बाद ए, ए के बाद ये पूरा 2 सेंटीमीटर। तो ऐसे ही यहां पर क्या होगा, 40, 40 के बाद कौन 80, 40 के बाद कौन 80 और 80 के बाद ये वाली साइड आई। तो R Q P triangle R Q P के कॉन्ग्रुएंट है। बाय रीजन क्या भैया, एंगल एंगल साइड ना, एंगल एंगल साइड। और इधर से आपको ये पता चल जाएगा कि आप इधर से क्या बोल सकते हो, जो सी है वो आर के बराबर है। कहां है सी? आर के बराबर है। समझ रहे हो बात को, समझ रहे हो? पक्का पक्का ना? और यहां से समझ में आ रहा है कि सर जो एंगल ए है वो क्यू के बराबर है, ए जो है वो क्यू के बराबर है, और जो बी है वो पी के बराबर है, जो बी है वो पी के बराबर है 60। तो ये तरीके होते हैं, ये तरीके होते हैं। और बस जैसे ही आपके ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए, बाकी के जो बचे हुई बची हुई साइड और बचे हुए एंगल हैं वो सीपीसीटी से आप प्रूफ कर लो। बाय चांस अगर मैंने आपसे पूछ लिया भैया what is the length of AC, अब मैं आपसे पूछ रहा हूं भैया एसी फाइंड करो, है ना। आपने अगर ये मुझे एंगल साइड एंगल से फाइंड करके दे दिया तो मैं अब आपको बोल रहा हूं कि अब आप और होशियार हो तो अब आप फाइंड करके दो मेरे को एसी, और आप और होशियार हो तो अब आप मेरे को फाइंड करके दो बीसी। तो आपने बोला कि सर देखो हमें ये बात मालूम है कि जो एसी होगा ना, जो एसी होगा ना वो इसके बराबर होगा। तो अब आपका क्या ये सही कहना है? तो अब आपको मैं बताता हूं, इधर आपको ट्रायंगल का तरीका लिखना आ गया समझ में, पक्का? चलो अगर ट्रायंगल का तरीका लिखना आ गया तो अब आपको आगे बताता हूं, आपको एंगल का भी तरीका लिखना आ जाएगा, मतलब कि angle C angle R angle A angle Q, तो आप बोल सकते हो एंगल बी जो है वो एंगल पी के बराबर है। लेकिन कोई अगर आपसे पूछे कैसे, तो आप उसको बोलना है सीपीसीटी। क्या बोलना? सीपीसीटी। अच्छा सीपीसीटी कौन सी सीटी? तो बोलना भैया corresponding parts of congruent triangles. ये दोनों ट्रायंगल मेरे हो गए कॉन्ग्रुएंट। कॉन्ग्रुएंट प्रूफ होने के बाद जो उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स है, जो उनके करस्पॉन्डिंग पार्ट्स है, करस्पॉन्डिंग पार्ट्स में साइड्स भी आएंगे एंगल भी आएंगे, वो बराबर है। मतलब एंगल बी ये वाला एंगल और एंगल पी ये वाला एंगल आपस में बरोबर सीपीसीटी से, ठीक है। What about side sir ji, side का क्या कहना? तो मैंने बोला समझो, यहां पर बहुत ज्यादा प्यार से समझोगे बहुत मजा आएगा। एसी अपॉन आर क्यू, जो आपका एसी है ना वो आर क्यू के बराबर हो जाएगा।
और जो आपका ए बी है ना वो क्यूपी के बराबर हो जाएगा। जो आपका ए बी है ना वो क्यूपी के बराबर हो जाएगा। और जो आपका बीसी है ना वो आरपी के बराबर हो जाएगा। जो आपका सीबी या बीसी है ना वो आरपी या पीआर के बराबर हो जाएगा। सीबी जो है वो आरपी के बराबर हो जाएगा। अब एसी और आरक्यू अगर आपस में हम लोग बराबर बोल रहे हैं तो एसी और आरक्यू मतलब ये चार सेंटीमीटर की है। देखो ना एसी और आरक्यू वो बोल रहा है ना बराबर है, मतलब एसी कितना आ गया, एसी तो चार सेंटीमीटर आ गया। क्यों? क्योंकि बोल तो रहा है भाई कि एसी और आरक्यू आपस में बराबर है। लेकिन ये सब हुआ कैसे सर जी? मैंने बोला भैया बाय सीपीसीटी से कॉन्ग्रुएंट कर दिए ना आपने triangles को, तो ये लिखने का तरीका है। आप इधर से दो पकड़ो, इधर से दो पकड़ो, दोनों सेम। लिखने का तरीका अगर सही है तो आपके ये पार्ट बिल्कुल सही है। सी ए आर क्यू आपस में बराबर, ए बी क्यू पी आपस में बराबर, सी बी और आर पी आपस में बराबर। ये बिल्कुल अच्छे से, अगर आप फिगर के थ्रू जाओगे तो आप उलझोगे, आप सोचोगे भाई ये ए सी क्या पी आर के बराबर है, पर ये तो चार आ गया, तो ऐसे उलझना मत। ट्रायंगल बस लिख दो कॉन्ग्रुएंट, बाकी फिर करस्पॉन्डिंग साइड बढ़िया तरीके से हो जाएंगी बराबर, है ना, बाय सीपीसीटी। तो आपको बीसी अगर वो पूछ रहे हैं तो बीसी कितना है, तो बीसी या सीबी आपका आरपी या पीआर के बराबर है, पी आर के बराबर तीन सेंटीमीटर, कितना, तीन सेंटीमीटर। ठीक है, समझ गए। सीपीसीटी का मतलब फिर से बता देता हूं, सीपीसीटी का मतलब होता है corresponding parts of congruent triangles. क्या? Corresponding parts of congruent triangles. ठीक है, मतलब आफ्टर प्रूफिंग, जो आपने प्रूव, प्रूव किया ना कि दोनों ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट हैं, तो बाकी की जब प्रूव हो जाए आपके कि दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ होने के बाद जब उनकी बची हुई साइड और बचे हुए एंगल भी आपस में बराबर हो जाते हैं, वो सीपीसीटी की वजह से होते हैं। क्या है ये? CPCT, corresponding parts of congruent triangles, corresponding parts of congruent triangles. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो आपने एंगल एंगल साइड का क्राइटेरिया समझ लिया है बढ़िया तरीके से, यहां से आपको समझ में आ गया। तो एक ये चीज तो हम लोगों ने बढ़िया तरीके से निपटा दी। ठीक है, अब आ जाओ जरा theorem समझते हैं ये वाला। अब जो ये theorem है ये क्या कहना है, कन्वर्स है theorem टू का। theorem टू हमने पढ़ा था ना, theorem टू में हमने क्या पढ़ा था बता रहा हूं, पहले आप समझो कि theorem फोर में क्या है। अगर दो एंगल्स कोई भी ट्रायंगल के, समझना, अगर दो एंगल्स ट्रायंगल के इक्वल है then the side opposite to them are also equal. अगर कोई भी दो ट्रायंगल है, एक ही बार में मैं फिगर बना रहा हूं, ए, बी और सी। अगर आपके पास दो एंगल्स ट्रायंगल के इक्वल हैं, अभी आपको एंगल बी और एंगल सी आपस में क्या है, बराबर है, तो यहां पर आप, आप गिवन लिखना शुरू करो। गिवन में क्या है, अ ट्रायंगल एबीसी, क्या लिखोगे, a triangle ABC in which angle B बराबर एंगल सी। तो टू प्रूफ में आपके पास क्या आ जाएगा, आपको प्रूफ क्या करना है, अब समझो आपको प्रूफ क्या करना है। कन्वर्स है theorem टू का। theorem टू में क्या था सर, theorem टू में था कि ये दोनों साइड बराबर थी, तो हमें प्रूफ करना था कि इनके अपोजिट एंगल्स बराबर हैं। लेकिन इसमें क्या है, इसमें है कि आपको एंगल्स बराबर दिए हुए हैं, आपको इनकी अपोजिट साइड्स को बराबर प्रूफ करना है। मतलब कि अगर दो एंगल्स एक ट्रायंगल में इक्वल हैं तो उनकी side opposite to them are also equal. ये दोनों एंगल्स इक्वल हैं, इनकी अपोजिट साइड कौन, ये और ये, तो ए बी और ए सी भी आपस में क्या है, इक्वल है। क्या ए बी और ए सी भी आपस में क्या है, इक्वल है। ये आपको क्या करना है, प्रूफ करना है। तो अब आ जाओ, अब कर लेते हैं हम लोग प्रूफ। पर प्रूफ से पहले आपको करना पड़ेगा छोटा सा कंस्ट्रक्शन। आपको फिर से वही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, एंगल बाइसेक्टर लेना पड़ेगा। परपेंडिकुलर नहीं, एंगल बाइसेक्टर। ड्रॉ ए एम है ना, the angle bisector of angle A, the bisector of angle A. क्या लिखोगे, draw A M the bisector of angle A. इस बार आपने क्या करा, आपने ड्रॉ करा ए एम जो कि क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, है ना, किसका, एंगल ए का। मतलब ये वाला जो एंगल होगा वो इस वाले एंगल के बराबर होगा। इसको ऐसे डबल डबल कर देता हूं। और आपको क्या गिवन है, और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी आपस में गिवन है। अब आप क्या बोल पाओगे, जल्दी बताओ, अब आप क्या बोल पाओगे सर, एंगल एंगल साइड से, एंगल एंगल साइड से, बिल्कुल यही बोलोगे, बिल्कुल आप यही बोलोगे। तो अब आप आ गए प्रूफ करने। तो इन ट्रायंगल कौन सा वाला, in triangle A B M and triangle A C M. इसमें बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, आपको गिवन क्या है, आपको गिवन है एंगल बी बराबर एंगल सी, गिवन है ना एंगल बी बराबर एंगल सी, बिल्कुल गिवन है, एंगल बी बराबर एंगल सी। रीजन क्या लिखोगे, इक्वल एंगल्स।
ठीक है। और आपके पास क्या गिवन है सर? बी ए एम ये वाला बराबर है सी ए एम के, एंगल बी ए एम बराबर है एंगल सी ए एम के। इसका reason sir same to same, ये भी इक्वल एंगल। कैसे पता चला? कंस्ट्रक्शन से सर। हमने ड्रॉ किया ए एम जो कि बाइसेक्टर है एंगल ए का, मतलब एंगल ए को दो इक्वल पार्ट्स में वो तोड़ रहा है, ठीक है। ये बात हो गई, ये बात हो गई। और सर एक साइड कॉमन है दोनों में, मतलब इस वाले ट्रायंगल में अगर ध्यान दोगे तो ए एम और इस वाले ट्रायंगल में ध्यान दोगे तो ए एम, ए एम बराबर ए एम कॉमन। क्या? ए एम बराबर ए एम कॉमन। समझ गए बात को? समझ गए। तो अब आप ट्रायंगल को लिखोगे कैसे? ट्रायंगल ए बी एम बराबर है ट्रायंगल ए सी एम के। क्या है? कॉन्ग्रुएंट है। Triangle A B M is congruent to triangle किसके? ए सी एम के। रीजन क्या लोगे? By angle angle side similarity criteria. समझो ना बात को सर, एंगल आया फिर एंगल आई फिर साइड आई, है ना, एंगल आया एंगल आया फिर साइड आई। तो आप बी ए एम भी बोल सकते हो और सी ए एम भी बोल सकते हो, वो भी बिल्कुल ठीक है। तो आप अगर ऐसे बोल रहे हो ना ए बी एम और ए सी एम, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। समझ गए बात को? एंगल आया फिर एंगल आया फिर साइड आई, एंगल आया एंगल आया फिर साइड आई, तो बिल्कुल सही है। तो आपके पास अगर ये हो गया बराबर, तो आपको जो प्रूफ करना था आप, आप प्रूफ कर चुके हो उसको। कैसे कि सर ए बी, देखो ना इधर से देखो, मैंने आपको बताया ना कि अगर आपने लिखने का तरीका बिल्कुल ठीक है तो आप बिल्कुल ऐसे बराबर बता सकते हो ए बी और ए सी, ए बी और ए सी आपस में बराबर। देखो ना दोनों ट्रायंगल को आपने क्या प्रूफ कर दिया, अरे ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल, दोनों ट्रायंगल को आपने क्या कर दिया, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया। कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने के बाद क्या कि सर इनकी जो करस्पॉन्डिंग पार्ट्स हैं, जो इनके करस्पॉन्डिंग साइड, जो इनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं, वो सब बराबर हो जाएंगे। रीजन सर बाय सीपीसीटी। जैसे ही हमने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया उसके बाद ए बी और ए सी आपस में बराबर by corresponding parts of congruent triangles. बहुत ज्यादा आसान, बहुत ज्यादा आसान। बस जल्दी से एक प्यारा वाला मस्त स्क्रीनशॉट लो ताकि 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 मजा आ जाए। ले लिया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़े तो बस आगे अब कुछ है ही नहीं, आगे अब कुछ है ही नहीं। जल्दी से ले लिया ना स्क्रीनशॉट, हो गया ना। तो बस यही काम है Magnet Brains का कि ऐसे ही आपको क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करते रहेंगे किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग एकदम बढ़िया तरीके से cbse बोर्ड का कवरेज चाहते हैं तो चैनल को अब भी सब्सक्राइब कर लो भैया, क्योंकि हमारे कुछ टॉप कोर्सेज में इंग्लिश और हिंदी मीडियम में कुछ कोर्स अवेलेबल है।
अगर आप लोग cbse बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए तो यही वाला चैनल है जिसमें आपको मिल जाता है क्या, हाँ, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक वही क्वालिटी वाइज वही फ्री एजुकेशन इंग्लिश मीडियम में। यह हमारा चैनल है। इसमें प्लेलिस्ट के ऑप्शन में आप जैसे ही जाएंगे तो यहां पर आपको सारे ही टीचर के, सारे ही क्लासेस के, सारे ही सब्जेक्ट के, सारे ही टॉपिक्स के, सारे सब टॉपिक्स के वीडियोस एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में मिल जाएंगे। आप कम्युनिटी के ऑप्शन में जैसे ही जाएंगे तो यहां पर आपको मिल जाएगा Magnet Brains का अपडेट। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो भैया, Grab E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फॉलो कर दीजिएगा Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ ही साथ अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं या आपका कोई परिचित हिंदी मीडियम से या आपका कोई बहन या भाई हिंदी मीडियम से है तो आप उसको बताइए कि Magnet Brains उन बच्चों के लिए लेके आया बहुत बड़ी खुशखबरी जो हिंदी मीडियम से है। Magnet Brains लेके आया Magnet Brains Hindi medium channel, जिसमें उनको मिल जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज बोलूंगा दोस्त कि पढ़ाई करते रहें, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.